जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, modern.classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो चैप्टर लेके आए हैं वो है पर्यावरण, और पर्यावरण में जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है जैव विविधता का संरक्षण। यानी जैव विविधता के संरक्षण में आपने पढ़ा स्व, स्वस्थान संरक्षण और बाह्य स्थान संरक्षण। दोस्तों, स्वस्थान संरक्षण में आपने पढ़ा राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। वहीं बाह्य स्थान में आपने पढ़ा जूलॉजिकल यानी कि चिड़ियाघर, तितली अभ्यारण्य के बारे में आपने पढ़ लिया है। इससे आपको पता चल गया होगा कि स्वस्थान पद्धति और बाह्य स्थान पद्धति क्या है, यानी स्वस्थान संरक्षण और बाह्य स्थान संरक्षण क्या है। दोस्तों, अब हम जो बात करने जा रहे हैं, जो भारत में जितने भी संकटा संकटग्रस्त जितने भी जीव जंतु हैं, जो पेड़ पौधे पशु पक्षियाँ हैं, उनके बारे में वर्णन करने जा रहे हैं कि कैसे हमको पता चलता है कि कौन सा जीव विलुप्त के कगार पे आ गई है। दोस्तों, उसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका नाम है आई यू सी एन, यानी International Union for Conservation of Nature. यानी कि ये क्या करती है, दुनिया में जितने भी हर देशों के जितने भी कुछ जीव जंतु होते हैं, उन सबके क्या अगर पचास वर्ष तक अगर वो उनके प्राकृतिक आवास में नहीं देखी जाती है तो उसे यानी कि उसे क्या किया जाता है, विलुप्त घोषित कर दिया जाता है कि यानी कि ये जीव जंतु अब इस देश से विलुप्त हो चुकी है। दोस्तों, ऐसे ही रिलेटेड, इसी से संबंधित रिलेटेड हम बात करने जा रहे हैं। आइए हम चर्चा करते हैं सबसे पहले आई यू सी एन के बारे में कि आई यू सी एन है क्या। दोस्तों, इसकी स्थापना होती है वर्ष, इसकी स्थापना हुई थी पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को। कहाँ पर? जेनेवा में, सॉरी जेनेवा नहीं, स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। जेनेवा के पास का ही एक शहर जिसका नाम है ग्लैंड, जिसके पास उसका मुख्यालय है, यानी आई यू सी एन का। यह क्या है जानते हैं, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह लाइक एज ए यूएनओ के अधीन, अधीन में एक संस्था है जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, जो प्राकृतिक संरक्षण एवं प्राकृतिक संसाधनों के सतत प्रयोग के क्षेत्र में कार्यरत है। यानी कि जो प्रकृति से संबंधित जितने भी क्षेत्र हैं उसमें कार्यरत है, यानी चाहे वो पेड़ पौधे हैं, चाहे पशु पक्षी हों, चाहे जीव जंतु हों, या चाहे जल में रहने वाले हों, चाहे उभयचर हो, वो सब अगर विलुप्त के कगार पर आ रहे हैं तो ये एक डाटा लिस्ट जारी करती है ये संस्था। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं, इसके द्वारा किसी प्रजाति को तब विलुप्त माना जाता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में 50 वर्ष से न देखी गई हो। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ये, और यह क्या काम करती है कि यह अगर उस स्थान पर, जैसा मान लिया कि अगर मानस अभ्यारण्य में क्या है, एक सींग वाला गेंडा है और 50 वर्षों तक, 50 वर्षों तक अगर वो राष्ट्र, उस मानस राष्ट्रीय उद्यान में अगर वो नहीं देखी गई, यानी वो नहीं देखा गया गेंडा, तो ये क्या इसको मान लेगा, विलुप्त मान लेगा। दोस्तों, इसको रेड लिस्ट में जारी कर देगा। इसकी एक किताब होती है जो तेरह अनुसूचियों की होती है, लेकिन इसमें दो पेज होते हैं, दो तरीके के पेज होते हैं, एक ग्रीन होता है, एक हरा होता है। दोस्तों, हरे वाले में उनको डाला जाता है जो मौजूद हैं, जो अभी हैं, लेकिन रेड वाले में जो संकटग्रस्त हैं, जो मृत्यु के कगार पे आ गई हों, जो कि विलुप्त होने के कगार पे हैं, उनको डाल दिया जाता है, यानी वो रेड लिस्ट में जारी कर दिया जाता है। तो अब उसके लिए क्या करती है संस्था, उसके लिए उस देश को ये सूचना देती है, सूचना देता है ये संस्था कि प्लीज़ आप इसके लिए कुछ करिए और इसको फिर से आगे बढ़ाने की कोशिश करिए। इसी तरीके से हमारे देश में भी कई ऐसी आ, आ, किसी जैसे बाघ को इसने 1950 में ही कह दिया था कि आपके यहाँ संकटाग्रस्त की श्रेणी में आ गया है, इसीलिए बाघ संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। कब पारित किया गया उसके हम बारे में हम बताते हैं आपको। अब देखिएगा आईयूसीएन सूची के लाभ, इसके लाभ क्या क्या है दोस्तों आईयूसीएन के, यानी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संरक्षण संघ, अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ के ये मुख्य, इसके सूची के लाभ क्या क्या हैं। तो इसके पहले संकटापन्न प्रजातियों की पहचान करना, ये क्या करती है, संकटापन्न यानी जो संकट के कगार पर है उसकी पहचान करती है, ठीक है, यानी संकटापन्न प्रजातियों की पहचान करना, ठीक है। दूसरा है जैव विविधता ह्रास की सूची का निर्माण करना, यानी जैव विविधता, जीवों की जो विविधता है, जो जीवों में विविधता है, अगर वो उसमें ह्रास हो रहा है, घट रहा है, उसमें कमी की मात्रा आ रही है, तो इसको वो सूची के तहत बताते हैं हर देश को कि आप प्लीज़ आप इसको बढ़ाइए, इसको कम ना कीजिए, ठीक है ना। तो ये जैव विविधता का ही संरक्षण है और जैव विविधता का संरक्षण हम पढ़ाने जा रहे हैं आपको आईयूसीएन के बारे में। आईयूसीएन में ये क्या कह रहा है कि जैव विविधता ह्रास की सूची का निर्माण करती है, ठीक है। आगे बात करते हैं स्थानीय स्तर पर संरक्षण कार्यों का निर्देशन करता है, यानी स्थानीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय लेवल में है, लेकिन क्या वो इंडिया में अगर उत्तर प्रदेश में अगर कोई सफारी जैसे लायन सफारी है, अगर वहाँ पर क्या शेरों की मात्रा या लायन की मात्रा कम हो जाती है तो क्या नहीं करेगी? नहीं, ये राष्ट्रीय स्तर पर हमारे देश में कार्य करती है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर पूरे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर कार्य करती है, ठीक है। अब बात करते हैं जैव विविधता के महत्व के विषय में जागरूक उत्पन्न कराना। जैव विविधता के महत्व को पूरे देश में एक नई पहचान देना और उसके लिए लोगों को जागरूक करना, ये इसका मुख्य कार्य होता है। तो दोस्तों ये चार मुख्य कार्य हैं जो आईयूसीएन के हैं और जिसके लिए प्रतिबद्ध है और ये करता रहता है ईमानदारी से, और उसी के then है कि आज हर देश में लगभग देखा जाए तो सभी जीव जंतु जो मृत्यु के कगार पे आ रहे हैं उनको ये बचाए रखती है। अब दोस्तों याद रखिएगा कि इसके द्वारा ही वर्ष 1972 में रेड डाटा बुक जारी किया गया। रेड डाटा बुक क्या होता है दोस्तों? यह वह बुक है जिसमें जो जीव जंतु, पशु पक्षी, जो उभयचर जंतु जो विलुप्त के कगार पे आ जाते हैं उसको रेड डाटा बुक में जारी कर दिया जाता है, यानी रेड डाटा बुक में उसको लिस्ट में जारी कर दिया जाता है ताकि उसको किसी तरीके से प्रमोट किया जाए, उसको बढ़ाया जाए, ठीक है। पहली बार रेड डाटा बुक जारी कब किया गया था? एक जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को। कब जारी किया गया दोस्तों? एक जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को। और आईयूसीएन की स्थापना कब हुई थी? आईयूसीएन इसकी स्थापना हुई थी 5 अक्टूबर 1948 को। मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में, ठीक है। आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ पर? स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। हालांकि स्विट्जरलैंड आप याद रखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों अभी तक यानी आईयूसीएन वर्ष 1948 से लेकर अभी तक पांच आ, इसने पाँच स्टेप में जारी किया गया, यानी पाँच बार अपने बुक को जारी किया है। और वो कौन कौन से हैं? पहला जब जारी किया था वो प्रथम बुक जो थी वो स्तनधारी थी, यानी स्तनधारियों के जो विलुप्ति के कगार है उन पर इसने चर्चा किया था, उस पर इन्होंने बताया था कि इस, इस देश में ये ये चीज़ें मतलब विलुप्त के कगार पर है। दूसरी बार पक्षियों के बारे में इसने जारी किया और उसी दूसरी बार पक्षियों के बारे में जब जारी किया गया तो वर्ष 2012 में, जून 2012 में आईयूसीएन के द्वारा 15 पक्षियों की प्रजातियों को रेड लिस्ट में जारी कर दिया गया था। कौन कौन से पक्षी हैं हम बताएंगे आगे चल के। मरुस्थलीय उभयचर, मरुस्थलीय उभयचरों को भी इसने जारी किया है रेड डाटा बुक में। और मछलियों के बारे में, यानी मछलियों के बारे में भी चौथा जो बुक जारी किया उसमें मछलियों के बारे में, पांचवा जो बुक जारी किया उसमें पौधे तथा वनस्पतियों के बारे में। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों राष्ट्रीय लेवल पर कौन कौन से संरक्षण किए गए हैं। यानी अगर राष्ट्रीय लेवल पर कुछ चीज़ें अगर गायब होती हैं उसका संरक्षण किया जाता है। जैसे मान लिया कि अगर हमारे यहाँ रेड, ओलिव रिडले कछुआ अगर ये गायब हो रहा है, उड़ीसा के तट पर पाया जाता है, उसके लिए संरक्षण बनाया जाता है, उसमें उसका उत्पाद कराया जाता है, उसको किसी के द्वारा मतलब उसको हानि नहीं पहुंचाया जाता ताकि वो बची रहे, और ये हमारी जैव विविधता के लिए बहुत ज़रूरी भी होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कि पहला देखिए टॉपिक देखिएगा, पहला, भारत में वर्ष 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। ये प्रश्न बहुत बार आता है, कई बार आता है कि भारत में पहली बार वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया। तो दोस्तों कब पारित किया गया था? 1972 में। वर्ष 1972 में पारित किया गया था। इसी के तहत गिर परियोजना का शुभारंभ किया गया। कहाँ पर है? गुजरात में। देखिएगा, गिर परियोजना उन्नीस सौ बहत्तर उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना होती है इस परियोजना की, और एशियाई शेरों के संरक्षण के लिए चलाई गई एक योजना है। दोस्तों 1972 में जब ये परियोजना, जब ये 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया, उसी सन में एक परियोजना चलाया गया जिसे गिर परियोजना कहा जाता है, वर्ष 1972। अभी ये भी याद रखिएगा, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया 1972 में और गिर परियोजना पारित किया गया यानी जारी किया गया 1972 में। इसी के तहत गुजरात के गिर में पाए जाने वाले शेरों को, जिसे एशियाई शेर कहा जाता है, उसके संरक्षण के लिए कही गई बात। और दोस्तों इसी शेर को बब्बर शेर के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है? बब्बर शेर। ठीक है, कभी कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि बब्बर शेर कहाँ पाया जाता है, तो कहाँ पर? गुजरात के गिर राष्ट्रीय उद्यान में। ठीक है, वहाँ गिर अभ्यारण्य भी है, उद्यान भी है। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों सबसे नवीन टाइगर रिजर्व। हालांकि भारत की बात करें, भारत में कुल 50 टाइगर रिजर्व हैं। अब बात करते हैं टाइगर प्रोजेक्ट वर्ष 1973 में लागू किया गया है, यानी टाइगर प्रोजेक्ट, टाइगर जो योजना है वो 1975 में पारित किया गया। क्योंकि 1950 या 70 के दशक में आईयूसीएन ने भारत को ये बताया कि आपके यहाँ टाइगर जो है विलुप्ति के कगार पर आ गए हैं, उसको बचाना पड़ेगा। विलुप्ति के कगार का मतलब होता है जब उसके प्राकृतिक आवास, यानी हमने नहीं बनाया है, जहाँ पर वो स्वयं रहते हैं, अगर वहाँ पर 50 वर्षों तक नहीं देखा जाता है तो उसे हम क्या मान लेते हैं, उसे विलुप्त मान लेते हैं, यानी उसे विलुप्त संकट के श्रेणी में मान लेते हैं। आईयूसीएन ने एक रिपोर्ट दी कि यार आपके यहाँ लग रहा है टाइगर जो है नहीं बचे हैं। उसी समय 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट लागू किया गया और टाइगर प्रोजेक्ट के तहत अब तक वर्ष भारत में कुल 50 टाइगर रिजर्व हैं। कितने हैं टोटल?
टाइगर के संरक्षण के लिए 50 टाइगर रिजर्व आरक्षित किए गए। अब तक कुल 50 टाइगर रिजर्व आरक्षित किए गए हैं, यानी बनाए गए हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे नवीन tiger reserve Kamlang tiger reserve है। कौन सा है? कमलांग। सबसे नवीन टाइगर रिजर्व कौन सा है? कमलांग टाइगर रिजर्व है। ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। ये कहाँ पर है? उत्तर पूर्वी भारत के, यानी कमलांग टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। और दोस्तों ये सबसे नवीन है, यानी पचासवां टाइगर रिजर्व यही है। हालांकि आप अपडेट रहिएगा, क्योंकि आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है कि पचासवां टाइगर रिजर्व कौन सा है या सबसे नवीन टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो कमलांग टाइगर रिजर्व, कमलांग बाघ आरक्षित क्षेत्र, ठीक है। अब बात करते हैं भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो भारत का जो सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है श्री नागार्जुन श्री सैलम है। श्री नागार्जुन श्री सैलम है, ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। दोस्तों याद रखिएगा, नागार्जुन श्री सैलम का नाम बदलकर आंध्र प्रदेश में इसका नाम ये है, अब इसका नाम बदलकर अमराबाद बाघ अभ्यारण्य कर दिया गया है। क्या किया गया है? अमराबाद, ये लिखे हम, अमराबाद बाघ अभ्यारण्य कर दिया गया है। ये कहाँ पर है? श्री सैलम टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। अब श्री सैलम आंध्र बाघ रिजर्व का नाम बदलकर कर दिया गया है अमराबाद बाघ अभ्यारण्य, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे छोटा टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो सबसे छोटा जो टाइगर रिजर्व है बोर टाइगर रिजर्व, यह है महाराष्ट्र में। कौन सा है? बोर टाइगर रिजर्व, ठीक है। सबसे अधिक टाइगर पाई जाती है दोस्तों, पाया जाता है मध्य प्रदेश में, इसीलिए मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य कहा जाता है, टाइगर स्टेट के नाम से मध्य प्रदेश को जाना जाता है। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक टाइगर पाए जाते हैं, ये याद रखिएगा। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, प्रत्येक चार वर्ष पर एक भारत में एक लिस्ट जारी किया जाता है टाइगर के क्षेत्र में, और वो कब जारी किया जाता है? उनतीस जुलाई को। उनतीस जुलाई को हर चार साल पे एक रिपोर्ट जारी किया जाता है, और इसीलिए वो उनतीस तारीख को जारी किया किया जाता है उनतीस उनतीस जुलाई को। इसीलिए उनतीस जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाते हैं हम लोग। क्या मनाते हैं? बाघ दिवस। कब मनाते हैं? उनतीस जुलाई को। और दोस्तों याद रखिएगा, वर्ष 2015 में हमारे यहाँ कुल टाइगरों की संख्या थी दो दो हज़ार छब्बीस थी। कितनी थी? 2026। लेकिन दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को और बहुत बहुत बधाई हो कि हमारे यहाँ टाइगरों की संख्या बढ़ गई है। यानी कि वर्ष 2015 में 2026 थी और वहीं अब जो है जाकर बढ़ गया है दो सत्ताईस सौ उनतीस हो गया है। कितना हो गया है? सत्ताईस सौ उनतीस, यानी कि लगभग चौंतीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। 2026 में अगर चौंतीस परसेंट निकाल लीजिए, लगभग सत्ताईस सौ उनतीस, यानी लगभग साढ़े सत्ताईस सौ की वृद्धि हो गई हमारे यहाँ टाइगरों की श्रेणी में, यानी टाइगरों की संख्या बढ़ गई है। ये एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी हम लोगों के लिए, भारतीयों के लिए, कि हम लोग उसको बढ़ावा दिए हैं और बढ़ते बढ़ते हमारे पास इतने हो गए हैं। अब भगवान ने चाहा तो या अल्लाह ने चाहा तो आने वाले 2023 में ये 2024 में ये संख्या हमें लग रहा है कम से कम पैंतीस सौ चार हज़ार के लगभग हो जानी चाहिए। और याद रखिएगा कि वर्ष 2015 में पूरे विश्व में टाइगरों की संख्या सिर्फ 4000 ही थी और उसमें से सिर्फ दो हज़ार लगभग हमारे पास थे। यानी अफ्रीका के बाद अगर देखा जाए सबसे हमारे पास सबसे ज़्यादा अफ्रीका में, उसके बाद और किसी देश में टाइगर पाया जा, पाया नहीं जाता है, ठीक है।
तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा, ये करंट है क्योंकि कुल टाइगर संख्या 2026 है 2015 में, और उसके चार साल बाद रिपोर्ट जारी किया गया है। 2019 में कितने हुए? सत्ताईस सौ उनतीस हुए, ठीक है ना। प्रत्येक उनतीस जुलाई को, यानी हर चार साल के उनतीस जुलाई पे एक रिपोर्ट जारी किया जाता है। इस वजह से उनतीस जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, लेकिन ये हर साल मनाया जाता है, बाघ दिवस हर साल मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। अब बात करते हैं हाथी परियोजना। दोस्तों हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे में ये स्थापित किया गया, यानी ये परियोजना कब लागू किया गया? उन्नीस सौ बानवे। हालांकि हाथियों को भी संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा जा रहा है, क्यों? क्योंकि हाथियों का भी लोग मिसयूज़ कर रहे हैं, उसके दांत को निकाल कर, उसके खाल को निकाल कर कुछ दूसरे आइटम बनाने के लिए उसका हत्या कर दे रहे हैं। इससे बचने के लिए सरकार ने एक उन्नीस सौ बानवे में एक हाथी परियोजना लागू की, यानी हाथी संरक्षण परियोजना। ऐसे समझ, समझिएगा, हाथी संरक्षण परियोजना उन्नीस सौ बानवे में। अब बात समझिएगा, सबसे अधिक हाथी कर्नाटक तथा केरल, भारत, केरल में पाई जाती हैं। कर्नाटक, हालांकि कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में सबसे अधिक हाथी पाई जाती है, उसके बाद केरल में, ठीक है। भारत में कुल बत्तीस हाथी रिजर्व हैं। भारत कुल कितने रिजर्व क्षेत्र हैं हाथियों के लिए? बत्तीस हैं। और 2010 में हाथी को भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया गया। दोस्तों ये हमारे भारत का सबसे बड़ा पशु भी है और सबसे बड़ा स्थलीय पशु भी है। इस वजह से इसे वर्ष 2010 में राष्ट्रीय धरोहर पशु या राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया गया है हाथी को। तो कभी अगर कोई पूछ ले कि या फिर किसी एग्जाम में आ जाए कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है तो हाथी है, या राष्ट्रीय धरोहर पशु क्या है तो हाथी है, ठीक है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा। अब बात करते हैं कस्तूरी मृग परियोजना वर्ष 1970 कहाँ परियोजना लागू किया गया था? उत्तराखंड के बद्रीनाथ केदारनाथ में, ठीक है ना। तो कस्तूरी मृग परियोजना कब लागू किया गया था? वर्ष 1970 में। कस्तूरी मृग परियोजना 1970 में, और ये कहाँ पर लागू किया? उत्तराखंड में। और ये है कश्मीरी मृग या कश्मीरी हंगुल परियोजना। दोस्तों यह भी एक विशेष प्रकार के मृग होता है जो कि सिर्फ आपको जम्मू कश्मीर मिलता है, और इसके इसको जो है एक विशेष संकटाग्रस्त की श्रेणी में रखा गया था, लेकिन अभी धीरे धीरे ये इसकी मात्रा बढ़ गई है। तो कश्मीरी मृग या कश्मीरी हंगुल परियोजना इसको कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में, सत्तर में ये लागू किया गया था, और कहाँ पर? दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में इसको रखा गया है, यानी वहीं पर इसको ये मिलता ही है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है। अब बात करते हैं वर्ष 1975 में कछुआ परियोजना ओली रिडले कछुआ। दोस्तों वर्ष 1975 में एक योजना परियोजना बनाया जाता है कछुआ संरक्षण योजना, जो 1975 में लागू किया गया था। इसमें ओलिव रिडले कछुए को जो है एक विशेष प्रकार के संरक्षण प्रदान किया गया। ये कहाँ पाया जाता है? उड़ीसा, उड़ीसा में ये पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं घड़ियाल परियोजना। दोस्तों घड़ियाल परियोजना भी 1975 में लागू किया गया था। सबसे अधिक जो घड़ियाल पाया जाता है तिकरपाड़ा उड़ीसा में पाया जाता है। सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? टिकरपाड़ा उड़ीसा में पाया जाता है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें कि सबसे अधिक घड़ियाल किस नदी में पाई जाती है तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। नदी की बात करेगा तो कहाँ बताएंगे? चंबल नदी, ठीक है। और वहीं अगर उद्यान की बात करेगा या संरक्षण केंद्र कहाँ पर पाए गए हैं सबसे अधिक, तो वो पाए जाते हैं कहाँ पर? टिकरपाड़ा उड़ीसा में है, ठीक है ना। इस नाम को याद रखिएगा, टिकरपाड़ा उड़ीसा।
अब बात करते हैं एक सिंह वाला गेंडा परियोजना। एक सिंह वाला गेंडा परियोजना कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ सत्तासी में। ये दो तीन जगह देखने को मिलता है, मानस में, मानस राष्ट्रीय उद्यान जो असम में है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, या जल्दापारा पश्चिम बंगाल में है। हालांकि सबसे अधिक जो एक सिंह वाला गेंडा पाया जाता है वो मानस और काजीरंगा में पाया जाता है, और जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान में बहुत कम पाया जाता है जो कि पश्चिम बंगाल में है। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम के लिए, यानी कार्यक्रम कब लागू किया गया था? यानी हाथियों की अवैध हत्या निगरानी कार्यक्रम लागू किया गया था 2003 में। दोस्तों 2003 में लागू किया गया, जिसे माइक कहा जाता है। कभी-कभी प्रश्न पूछ लेता है माइक स्टैंड फॉर, यानी माइक का फुल फॉर्म बताइए, तो monitoring the illegal killing of elephants, यानी हाथियों के अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम लागू किया गया, जिसमें हाथियों की जो अवैध हत्या होती है उसको रोकने के लिए और उसके संरक्षण के लिए एक परियोजना, एक योजना लागू किया जाता है भारत सरकार द्वारा, जो आज सक्सेस है और इसी के तहत हाथियों के संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। ठीक है, असम के धर्मपुर में देश का पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र खोला गया। अब बात करते हैं गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट, यानी गिद्ध संरक्षण केंद्र। अब बात करते हैं दोस्तों वल्चर प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट 2006 में लागू किया गया। गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट कब लागू किया गया? वर्ष 2006 में। वहीं टाइगर प्रोजेक्ट की बात करता है तो 1973 में। ठीक है, अब दोस्तों ये कहाँ पर है? असम के धर्मपुर में देश का पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र खोला गया, यानी असम के जो धर्म धर्मपुर है वहाँ पे भारत का पहला प्रजनन केंद्र खोला गया, यानी कि वहाँ प्रजनन कराने के लिए एक केंद्र खोला गया असम में। ठीक है ना, वहाँ पर गिद्धों की संख्या बढ़, बढ़, बढ़ेगी धीरे धीरे। दोस्तों पहले हम लोग याद है जब हम लोग छोटे छोटे थे तो देखते थे कि गिद्ध उड़ते हुए, बाज, गिद्ध और चील ये सब उड़ते हुए दिखाई देते थे, लेकिन आज बिल्कुल विलुप्त हो गए हैं। उसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार इंसान है। इंसान कैसे है दोस्तों? क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि एक दर्द निवारक दवा खिलाते हैं किसको, पशुओं को, और वो पशु क्या है जब दवा खा लेती है उसकी तबीयत तो ठीक हो जाती है, लेकिन वो जब मर जाती है उसको ये चील कौवे यानी ये ईगल खाते हैं, यानी ये गिद्ध जो है वल्चर खा लेते हैं, और खाने के बाद कुछ ही दिनों बाद दो तीन महीने में वो मृत्यु हो जाती है। वो जब मृत्यु हो जाती है तो धीरे धीरे इससे इस, इससे जो है संख्या उसकी घटती चली जा रही है। यानी एक रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि 2004 से लेकर 2015 तक साढ़े आठ लाख गिद्धों की हत्या हुई है, साढ़े आठ लाख। उसमें दोस्तों एक चीज़ और होता है कि हम लोग क्या करते हैं, दूधों को, जब पशु के बच्चे मर जाते हैं तो उसका वो दूध नहीं देना चाहती है, तो उसके लिए इंजेक्शन आता है जिसको ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन कहते हैं। उसको क्या करते हैं, आदमी लगाता है तो लगाने से तुरंत जो है दूध उतार देती है, तो लोग थन से उसको दूध निकाल लेते हैं। लेकिन दोस्तों कितना हानिकारक है इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब वो पशु मर जाता है तो उसको जो है उसके मांस को खाकर ये जो पशु पक्षी हैं, ये पक्षियाँ होती हैं, यानी जो गिद्ध है और यहाँ तक कि जो बाज है, चील, ये सब भी विलुप्ति के कगार पे आ गए हैं। तो दोस्तों इस इन्हीं सबको देखते हुए कि वर्ष 2006 में गिद्ध संरक्षण केंद्र खोला गया और पहला जो प्रजनन केंद्र उसको बढ़ाया गया कहाँ पर, असम में है, और धीरे धीरे इसकी अब संख्या बढ़ती जाएगी। तो ये एक नया प्रोजेक्ट चालू किया गया वर्ष 2006 में। ठीक है, अब बात करते हैं हिम तेंदुआ परियोजना, स्नो लियोपार्ड प्रोजेक्ट 2009। हिम तेंदुआ परियोजना ये दोस्तों कहाँ पाया जाता है? दार्जिलिंग, पश्चिम बंगाल में। दोस्तों यह हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। लेकिन ये सोचिए दोस्तों कि ये हिम तेंदुआ कहाँ पाया जाता है? सिर्फ बर्फीली क्षेत्रों में। ये पेड़ पौधों पर नहीं रहता है, ये बर्फ़ में ही रहता है और वहीं पर रह के इसको जो है ये अपना पेट मतलब पेट भरता है। और दूसरे बात दोस्तों कि इसके हड्डी, खाल और नाखून जो है औषधि के रूप में बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है और ये बहुत महंगा होता है। इस वजह से लोग इसकी हत्या करते हैं। इसी को बचाने के लिए वर्ष 2009 में हिम तेंदुआ परियोजना चालू किया गया। जो हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र है वो दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है। हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ पर है? दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल। ये वही दार्जिलिंग जहाँ पर उच्च कोटि की चाय मिलती है, यानी आसाम में सबसे अधिक चाय का उत्पादन होता है, लेकिन अगर दार्जिलिंग की बात करते हैं तो वहाँ पर सबसे उच्च कोटि की चाय मिलती है, यानी अच्छे किस्म की। ठीक है। मगर संरक्षण परियोजना 1975। दोस्तों मगर संरक्षण परियोजना यानी मगरमच्छ की जो संरक्षण किया गया उसके लिए 1975 में लागू किया गया। और दोस्तों याद रखिएगा गया 1978 में कुल 16 मगरमच्छ प्रजनन केंद्र स्थापित किए गए। वर्ष 1978 में कुल 16 मगरमच्छ प्रजनन केंद्र स्थापित किए गए। ये प्रश्न आ सकता है कुल कितने मगरमच्छ के प्रजनन केंद्र हैं, तो 16 हैं। वर्ष उन्नीस सौ अठारह में स्थापित किया गया। और मगर संरक्षण परियोजना कब लागू किया गया था? 1975 में। ठीक है। अब बात करते हैं लाल पांडा परियोजना 2006। लाल पांडा परियोजना कब लागू किया गया दोस्तों? 2006 में। ठीक है। गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन भारत की महत्वपूर्ण संकटापन्न प्रजाति है। दोस्तों आज सबसे खतरे में ये डॉल्फिन है। क्यों? क्योंकि डॉल्फिन उस नदी में पाई जाएगी जहां पर डीओ की मात्रा ज़्यादा होती है, यानी डीओ की मात्रा होती है। डीओ मतलब डिजॉल्व ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन की मात्रा सबसे अधिक होगी उसी नदी में पाई जाएगी। और वो किसमें पाई जाती है? गंगा नदी में। लेकिन गंगा नदी को हम लोग क्या करते जा रहे हैं? दूषित करते जा रहे हैं, प्रदूषित करते जा रहे हैं। और इसी के कारण, इसी के कारण वर्ष 2009 में डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर भी हम लोग क्या कर रहे हैं, गंगा को प्रदूषित करते जा रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि सबसे अधिक गंगा में जो प्रदूषण होता है वो होती है गंगा नदी सबसे अधिक कहाँ प्रदूषित होती है? कानपुर में। और कानपुर से इलाहाबाद के बीच में सबसे अधिक प्रदूषण प्रदूषण मिलता है गंगा नदी में। उसके बाद आगे आएंगे तो फिर धीरे धीरे हर जगह मिलता रहेगा, लेकिन सबसे अधिक जो बात करेंगे वो कानपुर में, क्योंकि ढेर सारी फैक्ट्रियाँ कानपुर के पास में ही हैं। ठीक है। अगर स्टार्ट की बात करते हैं कहाँ शुरुआत होती है तो कन्नौज में। ठीक है। आगे बात करते हैं। अब देखिए इसीलिए संकटापन्न प्रजाति है, इसीलिए इसे वन्यजीव संरक्षण उन्नीस सौ बहत्तर में शामिल किया गया। वही मतलब ये संकटापन्न प्रजातियों में आ गया है, इसी वजह से इसको उन्नीस सौ बहत्तर में उन्नीस सौ बहत्तर के वन संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत इसको वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में इसे शामिल किया गया और वर्ष 2009 में इसे भारत के राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। ठीक है। अब एक फैक्ट जानिएगा, जून 2012 में आईयूसीएन के द्वारा, यानी यही आईयूसीएन के द्वारा पक्षियों की 15 पक्षियों की प्रजातियों को रेड लिस्ट में जारी किया गया। कौन कौन से हैं दोस्तों? सोन चिड़ैया है दोस्तों। अगर आप पिक्चर देखना चाहते हैं तो लीजिए आप देख लीजिए, सोन चिड़ैया का पिक्चर देखिए, ये सोन चिड़ैया है दोस्तों।
ये सोन चिड़ैया के यानी इसको जो है किसमें शामिल शामिल किया गया दोस्तों, इसको रेड लिस्ट में जारी कर दिया गया, यानी ये विलुप्ति के कगार पे आ गई हैं। अब बात करते हैं दोस्तों भारतीय सारंग। भारतीय सारंग को भी अगर चित्र देखना चाह रहे हैं तो देख सकते हैं, इसको भी विलुप्ति के कगार पर डाला गया है। वहीं साइबेरियन सारस, साइबेरियन सारस भी अब लगभग पाया जा रहा है थोड़ा बहुत, जैसे कि आपको मिल जाएगा उत्तराखंड के क्षेत्रों में, हिमालय क्षेत्रों में आपको देखने को मिल जाएगा, हिमाचल प्रदेश में देखने को मिल जाएगा, अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिल जाएगा, इन सब जगहों में देखने को मिल जाएगा। कस्तूरी मृग, दोस्तों कस्तूरी मृग मैंने बताया था, कस्तूरी मृग भी संकटापन्न प्रजाति में रखी गई है, लेकिन इसका, इसको बढ़ावा मिलता जा रहा है। यानी 2012 में जब ये रिपोर्ट जारी की, की गई उसके बाद से इसको जो है काफ़ी दिनों तक मतलब इसको प्रमोट किया गया और इसको जो है संरक्षण प्रदान करके और इसको बढ़ाया गया है, तो ये भी डाला गया था। अब बात करते हैं दोस्तों लाल पांडा। लाल पांडा को भी संकटाग्रस्त श्रेणी में रखा गया था। अगर लाल पांडा को देखना तो आप देख सकते हैं, ये है लाल पांडा, ठीक है, ये है लाल पांडा। स्लेटी टिटहरी, दोस्तों स्लेटी टिटहरी ये भी एक प्रकार के ये भी जीव है और इसको भी रेड लिस्ट में जारी किया गया था। हालांकि अब देखने को नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मिल जाता है देखने को। लाल सिर वाला गिद्ध, दोस्तों बहुत प्यारा गिद्ध है ये लाल सिर वाला गिद्ध, इसका चित्र देखना हो तो आप देख सकते हैं लाल सिर वाला गिद्ध को। और यह भी दोस्तों अब बिल्कुल विलुप्ति कगार पे आ गई है। जंगली उल्लू, जंगली उल्लू, उल्लू ही होती है दोस्तों, लेकिन देखने में थोड़ा सा भड़कीला होता है अपने यहाँ के उल्लुओं से, इस वजह से इसको थोड़ा सा जंगली उल्लू का नाम दे दिया जाता है। और यही मत सोचिए यहाँ के उल्लू तो इंसानों को उठा नहीं सकते, वो ये सभी जो छोटे मोटे जीव होते हैं उसको उठा के लेके चले जाते हैं। चम्मच की चोंच वाला टिटहिरी, चम्मच की चोंच वाला टिटहिरी, दोस्तों ये टिटहिरी जो होता है चम्मच की चोंच वाला, अगर चित्र देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, ये है, यानी इसको भी संकटाग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। सफ़ेद पेट वाला बगुला, सफ़ेद पेट वाला बगुला का चित्र देखना है दोस्तों तो अब ये देख सकते हैं, इसको भी संकटाग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। हिमालयी बटेर, हिमालयी बटेर को भी संकटाग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। जोरदार कंसर, जोरदार कंसर एक पक्षी है दोस्तों, इसको भी आप देख सकते हैं। चरस, चरस को भी एक श्रेणी में रखा गया था रेड लिस्ट में। सोशिएबल लैपविंग को भी रखा गया था और ग्रेट इंडियन बुस्टर्ड को रखा गया था। तो दोस्तों ये पंद्रह जीव हैं जिसको रेड लिस्ट में जारी किया और रेड लिस्ट ने बताया कि आपके यहाँ से विलुप्ति के कगार पे आ गए, इनका संरक्षण प्रदान कीजिए। तो दोस्तों उसके बाद इन लोगों को संरक्षण प्रदान किए जा रहे हैं धीरे धीरे, अभी और कोशिश किया जा रहा है। तो जो ये जैव विविधता का संरक्षण दोस्तों, आज ये टॉपिक खत्म हो गया। यानी आपने पढ़ा जैव विविधता, जैव विविधता का संरक्षण में, जैव विविधता के संरक्षण में आपने इन सिटू पद्धति पढ़ा, एक्स सिटू पद्धति पढ़ा, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे हम जैव विविधता कैसे सुरक्षित रखते हैं उसके बारे में पढ़ लिया दोस्तों। आगे हम जो बात करेंगे उसके अगले वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।